नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया की बात। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज हम तीन मुद्दों की चर्चा करने जा रहे हैं दोस्तों। ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन पर इनकम टैक्स सर्वे, आखिर मोदी सरकार इतनी आक्रामक क्यों? मुद्दा नंबर दो आपके सामने होगा और वो मुद्दा है सुप्रीम कोर्ट के जज Justice Abdul Nazeer आंध्र प्रदेश के राज्यपाल बनने वाले हैं। क्या न्यायपालिका को मोदी सरकार तार तार करना चाहती है? और तीसरा मुद्दा होगा, याद कीजिए, कानपुर देहात में बुलडोजर चलता है, दो ब्राह्मण औरतें मारी जाती हैं और यही नहीं, साहिल गहलोत नाम का एक व्यक्ति अपनी live in partner Nikki Yadav को मौत की घाट उतार के उसके शव को फ्रिज में रख देता है और शादी करने लगता है। मगर इन दोनों घटनाओं पर मीडिया जो है ना सलीके से कवर करता है, ना सत्ता से सवाल करता है। मगर कल्पना कीजिए इन दोनों ही मामलों में अगर अत्याचारी या दमन करने वाला मुसलमान होता तो क्या होता। बहरहाल, पहली खबर जो हम जिसकी चर्चा करने जा रहे हैं वो है BBC पर इनकम टैक्स सर्वे। BBC ने 2002 के गुजरात दंगों पर डॉक्यूमेंट्री की और कई लोग कह रहे थे कि भाई BBC पर इनकम टैक्स रेड अभी पड़ी कि तब पड़ी, मगर लोग मजाक से कह रहे थे। मगर भारतीय जनता पार्टी सरकार ने निहायत ही आक्रामक रुख अपनाते हुए इनकम टैक्स सर्वे किया। समानांतर तौर पर पालतू मीडिया भी BBC पर हमले कर रहा था। BJP ने तो उन्हें भ्रष्ट और बकवास तक बता दिया। क्या है इस खबर का पंच? भाषा बताएँ।
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि एक तरफ जब देश जी ट्वेंटी की तैयारी कर रहा है, Modi ji mother of democracy का दावा कर रहे हैं, विश्व गुरु का दावा कर रहे हैं, ठीक उसी समय यह बदले की कार्रवाई जो उन्होंने की है, इससे यह जताने की कोशिश की है कि उन्हें किसी की भी परवाह नहीं। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया हो, देसी मीडिया हो, कहीं भी जहां भी सच आएगा वह पूरी बेशर्मी के साथ उनका तंत्र उस पर हमला करेगा और एक मैसेज नीचे तक जाएगा कि अगर तुमने हमारे ऊपर बात की तो तुम्हारा अंजाम ये होगा। दरअसल यह खौफ का माहौल पूरे देश में मीडिया पर, लोकतंत्र के तमाम खंभों पर तारी करने की एक कार्रवाई है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि पूरे मीडिया ने BBC को भारत विरोधी तक बताया, मगर मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, जो सत्ता से सवाल करने वाले भारतीय पत्रकार हैं, क्या वो भी देश विरोधी हैं? यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सेवा करने के लिए आप अपने ही देश के नागरिकों को देशद्रोही बताने को तैयार हैं? और यह सवाल मेरा मीडिया से, और इसी पंच का एक हिस्सा यह भी है जो अपने आप में एक रहस्य है कि मोदी सरकार इस मुद्दे पर इतना आक्रामक क्यों? क्या उसे लग रहा है कि इसके जरिए वो अपनी राजनीतिक रोटियां जो हैं वो सेक सकती हैं? उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर आपका क्या है पंच?
देखिए अभिसार, मैं समझता हूं कि अपने देश का जो मुख्य धारा का मीडिया है वो सच को छुपाता है और झूठ का प्रचार करता है। ये सरकार के लिए बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के कुछ हिस्से हैं उसमें छन छन कर सच के कुछ टुकड़े आते रहते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरी तरह सच आता है, लेकिन कुछ टुकड़े आते रहते हैं। और यही वो कारण है कि BBC हो चाहे दूसरे और ऑर्गेनाइजेशन हो, सब पर कड़ी निगाह है। BBC पर कार्रवाई के जरिए एक तरह से अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को मोदी सरकार ने चेताया है।
भाषा, आ, मैं इसके पीछे की राजनीति समझना चाहता हूं। देखिए, चुनाव को सवा साल रह गया है। इस साल के अंत में Ram Mandir को लेकर तापमान बढ़ाया जाएगा। गुजरात दंगों को जब भी राजनीतिक तौर पर BJP ने भुनाया है, उससे फायदा हुआ है। क्या BBC के पर इनकम टैक्स सर्वे के जरिए BJP सरकार कहीं ना कहीं गुजरात मुद्दे को जीवित रखना चाहती है और उसके जरिए वो राजनीतिक फायदा अर्जित करना चाहती है?
देखिए अभिसार, मुझे लगता है कि मामला सिर्फ इतना नहीं है, मामला इससे बड़ा है, क्योंकि जो BBC की फिल्म है और ख़ास तौर से जो उसका पार्ट टू है वह गुजरात के बाद की बात करता है। वो बतौर प्रधानमंत्री Narendra Modi के बारे में बात करता है। वो नागरिकता संशोधन कानून पर जो हमला हुआ, जिस तरह से आंदोलन हुआ, उसकी बात करता है। मुझे लग रहा है कि यहाँ उनको लगा है कि अब देश को तो उन्होंने कंट्रोल कर लिया, देश का मीडिया पूरी तरह से उनके पास है, उसमें कोई फेरबदल वो ज्यादा होने की गुंजाइश नहीं है। लेकिन ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को एक सीधा सीधा संदेश, और खास तौर से उनको ये लग रहा है कि विश्व गुरु की जो छवि थी, और जब सुनक आपके दोस्त हैं, मतलब आपके ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं उनके साथ आप गलबैयां डालते हैं, तब फिर कैसे BBC, और देखिए जो लैंग्वेज, जिस भाषा का इस्तेमाल हुआ है BBC के खिलाफ, मुझे लगता है भारतीय इतिहास में, राजनीति में इस तरह की भाषा का इस्तेमाल सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ताओं ने शायद ही कभी की हो कि आप उनको खुलेआम बोल रहे हैं कि बकवास है ये लोग नहीं।
हम्म। हम्म। उन्हें
और देखिए मजेदार है, इसमें विक्टिमहुड कार्ड खेला गया है, इसमें बताया गया है कि वो लोग नस्लवादी हैं, हम पे हमला करते हैं, और दूसरे ढंग का एक राष्ट्रवाद, मतलब ये बाहरी लोग हैं जो हम पे हमला कर रहे हैं, ये नस्ली लोग हैं, तो मामला इन्होंने ट्विस्ट करने की कोशिश की है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। ठीक है, अंग्रेजी, हाँ, अंग्रेजी में एक शब्द होता है व्हाट अबाउटरी, यानी कि मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि तुमने भी किया था। जिक्र किया जा रहा है इंदिरा गांधी का कि इंदिरा गांधी ने दो साल के लिए BBC पर पाबंदी लगा दी। यानी कि देखिए कितनी कितनी दयनीय बात है भारतीय जनता पार्टी और उनके प्रचार तंत्र के साथ। प्रधानमंत्री मोदी को सही या जायज ठहराने के लिए उन्हें कांग्रेस के काले कारनामों का सहारा लेना पड़ रहा है। सबसे दिलचस्प बात यह भी है यहां पर कि 2010 में शायद BBC को कोई इनकम टैक्स नोटिस भेजा गया था, जो सामान्य प्रक्रिया होती है, मगर उससे पहले मनमोहन सिंह पर कोई डॉक्यूमेंट्री तो नहीं की थी। यानी कि अगर ये लोग मोदी जी को जायज ठहराना है तो कांग्रेस के काले कारनामों को जिक्र किया जाए।
और देखिए, जब इनकम टैक्स का नोटिस अगर गया था तो इनकम टैक्स की नोटिस का जो छानबीन है वो भाई आप BBC के अकाउंट डिपार्टमेंट से करते, आपने जर्नलिस्ट जो वहाँ थे उनके सारे के सारे लैपटॉप, सारे के सारे कंप्यूटर, उनके टेली, उनके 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 मोबाइल फ़ोन, सबको क्यों अपने हाथ में लिया?
हम्म। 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 बहुत अग्रेसिव सर्वे था, बहुत अग्रेसिव आक्रामक सर्वे था।
एग्रेसिव ढंग से, बहुत एग्रेसिव। तो अगर ये आयकर का मामला केवल है तो वाई जर्नलिस्ट वेयर अफेक्टेड?
हम्म।
जर्नलिस्टों पर क्यों आपने हमला कराया? आपने उनको क्यों लिया, उनके सारे के सारे उपकरणों को जो बुनियादी तौर पर लिखने और पढ़ने के उपकरण थे?
हम्म।
तो ये अपने आप में बताता है कि ये एडिटोरियल टीम पर हमला था। एडिटोरियल टीम को उन्होंने निशाने पर लिया और वो डराने के लिए लिया कि अगर तुम्हें ऊपर से निर्देश भी आवे लंदन से, सिंगापुर से या कहीं से, तो भी याद रखो बच्चू, तुम भारत में काम करते हो जहां अपनी सरकार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तो ये पहलू है। दूसरा जो मुझे लगता है कि इसके जरिए देश के उस मीडिया को जिसको आज जनता का एक बड़ा हिस्सा असल मीडिया मानता है, जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं जहां आप अभी बात कर रहे हैं, जैसे आप तमाम लोग सबका नाम ले सकते हैं, आप न्यूज़ लॉन्ड्री का नाम ले सकते हैं, द वायर का नाम ले सकते हैं, न्यूज़ क्लिक का नाम ले सकते हैं, स्क्रॉल का नाम ले सकते हैं, आप और सारे नाम बढ़ा दीजिए।
हम्म। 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 जी।
बहुत सारे इंडिविजुअल जो जर्नलिस्ट हैं वो भी अपने प्लेटफॉर्म चला रहे हैं यूट्यूब के। तो इन सबको भी चेतावनी है कि अच्छा, ये इनमें से ज़्यादातर ऐसे हैं जिन पर ऑलरेडी इस तरह के हमले किए जा चुके हैं अतीत में, आप ये मत भूलिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि वो ये बता रहे हैं कि हमने तुम्हें क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो एक बहुत मशहूर प्लेटफॉर्म है दुनिया का, हम उसको भी दिखा देते हैं, तो इसलिए तैयार रहो।
हम्म। मैं मैं एक बात यहां पर भाषा आपसे पूछना चाहता हूं। प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी अंतर्राष्ट्रीय छवि को लेकर बहुत सेंसिटिव रहे हैं, विश्व गुरु बनना चाहते हैं। हालांकि भाजपा का जो प्रचार तंत्र है उनके लिए विश्व गुरु यानी कि एनआरआईज में खड़े होकर मोदी मोदी के नारे लगवाना।
जी।
मैं दो चीजें देख रहा हूं। अमेरिका की भी जो टिप्पणी है वो काफी नर्म रही है, इतनी आक्रामक नहीं रही है इस मुद्दे को लेकर। आ, बाकी भी इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं रही है।
हाँ लेकिन देखिए मुझे लगता हाँ अभिसार मुझे ये लगता है कि BBC पे जिस तरह से हमला हुआ अमेरिका के ऑफिशियल स्टेटमेंट तो मुझे उम्मीद भी नहीं थी कि इस पर आता, क्योंकि वो निश्चित तौर पर दूसरे ढंग से ऑपरेट करते ही है वहाँ का जो सिस्टम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आप देखिए गार्डियन से लेकर वॉशिंगटन पोस्ट तक उठाकर आप देखिए, जिस तरह से इसको लिया गया है, सबने पहली लाइन क्या लिखी है कि डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म आने के बाद, मोदी पर सवाल पूछने वाली डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म आने के बाद मोदी सरकार ने रेड डलवाई।
हम्म। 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 हम्म।
कहीं भी किसी भी अखबार में, किसी भी चैनल पे दोनों चीजों को बिना लिंक किए बात नहीं हुई।
नहीं नहीं, मगर सरकार नहीं, सरकारों ने प्रतिक्रिया नहीं दी।
इसलिए जो बहुत बड़ा नहीं, सरकार सरकारों का नहीं नहीं मैं मैं इसलिए कह नहीं नहीं मैं नहीं नहीं देखिए नहीं नहीं मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पर BBC पर हमला है, BBC पे हमला है।
मैं अमेरिकी सरकार की बात कर रहा हूँ, मैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। हम्म।
BBC यानी एक मीडिया आउटफिट है जो बेस्ड यूके में है।
हम्म।
इस पर अमेरिका किस तरह से रिएक्ट करेगा, उसकी जो इंटरनेशनल और बायलैटरल टाइज हैं भाजपा, भारतीय जनता पार्टी और भारत के साथ, वो दूस, दूसरा एक डिप्लोमेटिक मैटर है, डिप्लोमेटिक चैनल है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन जो छवि की हम बात कर रहे हैं, जो इंप्रेशन की बात कर रहे हैं, जो आर्टिकल्स की बात कर रहे हैं, जो ट्वीट की बात कर रहे हैं, इसने बड़े पैमाने पर यह स्थापित किया है कि बदले की कार्रवाई है।
हम्म।
और ये मुझे लगता है कि जो विश्वगुरु वाली बात है उस पे एक बहुत बड़ा धब्बा लगा है, सेटबैक लगा है।
हम्म। हाँ। ठीक है। ठीक है। हाँ हाँ।
देखिए, मैं समझता हूँ कि जो अंतर्राष्ट्रीय छवि की बात आप जो कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी और उनके जो निकटस्थ सलाहकार हैं, उनके दिमाग में एक बात बनी बनी बताई जाती है कि वो ये सोचते हैं कि ऐसे मसलों पर अगर हमको संभालना होगा अपनी अंतर्राष्ट्रीय छवि या हमें अपने रिश्ते सुधार बेहतर या उसी तरह के रखने होंगे जैसे हैं उन देशों से, तो हम व्यापारिक समझौते करेंगे।
हम्म। हम्म।
अब जैसे उदाहरण के तौर पे अभी एक बहुत बड़ा सौदा विमानों की खरीद का हुआ है और उसमें सरकार ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आई I mean mean, आप जानते हैं एयर इंडिया टाटा के पास है, दूसरी और कंपनियां जो हैं वो भी प्राइवेटाइज हैं, लेकिन इसमें गवर्नमेंट के अपने स्टेक भी हैं कुछ में।
हम्म।
तो आ, मैं समझता हूं कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो एक निगोशिएशन होती हैं इस तरह के फाइनेंशियल डील में, आ, आ, वो भी एक पहलू है कि भाई कौन नहीं जानता है कि देश के उद्योगपतियों को दूसरे देशों से बहुत सारे जो व्यापारिक डील है उसमें कैसे सरकारें आजकल निगोशिएट करा रही हैं और दिला रही हैं।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। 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 ठीक है।
तो ये पहलू भी दूसरे देशों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत एक बड़ा मार्केट है उनके लिए। आप ये मत सोचिए कि, कि
ठीक है। हाँ, नहीं, और वो दोहरे मापदंड हम देखते हैं जब वो बहुत डेस्पोटिक रेजीम्स के साथ अमेरिका और ब्रिटेन जैसे डील किस तरह से डील करते हैं। मगर मैं देखिए, मैं त्वरित एक प्रतिक्रिया आप दोनों से चाहना चाहूँगा इस मुद्दे की राजनीति पर।
क्या भारतीय जनता पार्टी आखिरकार इस मुद्दे में एक राजनीतिक फ़ायदा भी ढूंढ रहा है? मैंने कार्यक्रम शुरुआत में पूछा भी था आपसे कि Ram Mandir, गुजरात, ये कॉम्बिनेशन जो है, ये अपने आप में BJP को अभेद्य लगता है।
देखिए अभेद लगता है और इसमें भी जो मैंने आपसे कहा भी और पंच में भी कहा, इन्होंने बहुत प्लान्ड वे में इसे ट्विस्ट किया है कि हम पर सिर्फ़ देश के भीतर ही विपक्ष हमला नहीं कर रहा है, हम पे जो विदेश की ताकतें हैं और खासतौर से वे ताकतें जो भारत पर शासन करती रही हैं, रेसिस्ट बताया गया BBC को।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे लगता है कि ये जो सारे गेम हैं, ये जो सारे कार्ड्स खोले हैं भारतीय जनता पार्टी ने और सरकार ने, क्योंकि सरकार इसमें शामिल है, उससे ये साबित करने की कोशिश है कि विक्टिमहुड, हम पर हमला है, मोदी जी पर हमला देश ही के भीतर नहीं बाहर भी है।
हम्म ठीक है। विक्टिमहुड, ठीक है, समझ गया मैं। विक्टिमहुड और राष्ट्रवाद, ये दोनों का तड़का, यानी कि जो भी भाजपा BBC के पक्ष में बात कहे उसे देशद्रोही बता दो, यानी कि एक बहुत ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है विक्टिमहुड और राष्ट्रवाद का।
देखिए, ये बात सही है कि ये प्रचार खूब जम के सोशल मीडिया पे भी हो रहा है, भाषणों में हो रहा है, प्रवक्ताओं के बयानों में हो रहा है और लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश हो रही है कि ये विदेशी ताकतों की साजिश है, जैसा एक समय इंदिरा गांधी जी के समय होता था।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन मेरा ये मानना है कि BBC की जो क्रेडिबिलिटी इंडिया में रही है, मैं ये नहीं मानता कि BBC बेदाग है, मैं दूध का धुला है।
बिल्कुल।
भारत में भी बहुत सारे ऐसे मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन BBC की एक अंतर्राष्ट्रीय छवि है।
हम्म
और ये मत भूलिए कि गांव में रहने वाला, चाहे वो अपर कास्ट का हो, चाहे वो मध्य निम्न मध्य वर्ग का हो, चाहे वो पिछड़ी जातियों के लोग हों, BBC को अभी भी कहते हैं अरे भाई BBC पर सुना है।
अरे
जिसकी बात, जिसका ज़िक्र
और गांव में
मोदी
मोदी जी खुद करते हैं,
मोदी जी, मोदी
जी, अरे
जिसका ज़िक्र मोदी
जी,
गाँव वाले छोड़िए,
जी खुद करते रहे हैं,
हाँ हाँ,
मोदी जी जब विपक्ष में थे उन्होंने कहा था कि जब तक BBC में ना सुने उसे उसे सच नहीं माना
और और
विश्वास, विश, दूरदर्शन पे
जाता था।
और मैं आपको बताऊं, मैं आपको बताऊं कि न जाने कितने वर्षों से
कोई विश्वास नहीं करता।
ठीक है।
मैं BBC में एक एक कमेंटेटर के रूप में हमेशा जाता रहा हूं।
हम्म हम्म
और ऐसी स्थिति में जब हमने अपने लेवल पर भी अनुभव किया है कि लोग भागलपुर के गांव से फ़ोन करते हैं कि उर्मिलेश जी आपने ये कहा वगैरह, तो इसका क्या मतलब हुआ?
हम्म चलिए ठीक है।
इसका मतलब हुआ कि इस मोबिलाइजेशन में जो सत्ता पक्ष का है, शायद आम आदमी, जो गरीब आदमी है, जो आम आदमी है, जो खास आदमी भी है और जो मोदी भक्ति के दायरे में नहीं है, यानी माननीय प्रधानमंत्री जी की भक्ति के दायरे में नहीं है, वो शायद इससे प्रभावित नहीं होगा।
हाँ हाँ ठीक है। मैं आ, अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भी जब वो प्रोबेशनर्स से बात कर रहे थे तो उन्होंने BBC का नाम लिए बगैर उसे देश पर हमला जो है बताया था। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, मैं खुद BBC में 1999 से 2003 के बीच में था और एक वरिष्ठ वकील होने के नाते न जाने कितनी बार जब जगदीप धनखड़ लंदन आया करते थे तो हर बार बुश हाउस ज़रूर आते थे जहाँ पर BBC का दफ्तर था और कहते थे प्लीज़ मेरा किसी मुद्दे पर इंटरव्यू कीजिए। यह है, और मैंने आपको प्रधानमंत्री की बात तो सुनाई दी है, ये दोहरे मापदंड है साहब। खैर, अब हम दूसरे मुद्दे का रुख करते हैं। Justice Abdul Nazeer supreme court के जज, चालीस दिन भी नहीं होते हैं उनकी रिटायर रिटायरमेंट को, और वो आंध्र प्रदेश के गवर्नर बना दिए जाते हैं। याद कीजिए, नितिन गडकरी ने क्या कहा था कि दो साल का कूलिंग ऑफ़ पीरियड होना चाहिए। याद कीजिए, स्वर्गीय Arun Jaitley ने क्या कहा था कि कुछ जजेस अपने बंगलों को बरकरार रखने के लिए नौकरी की तलाश करते हैं, सरकारी नौकरी चाहते हैं। भाजपा भूल गई अपने इन दो नेताओं को। और ये हो क्या रहा है? क्योंकि बात सिर्फ़ Justice Abdul Nazeer की भी नहीं है, justice Ranjan, chief justice Ranjan Gogoi भी है, अशोक भूषण जिन्हें एनसीएलएटी का प्रमुख बना दिया गया, ये तमाम मिसालें, ये इत्तेफाक नहीं हो सकते हैं। क्या इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश बताएँ।
देखिए अभिसार, मेरा मानना है कि जो पहले लोगों ने कहा, कांग्रेस ने कहा, Arun Jaitley जी ने कहा, वो अपनी जगह है। आज स्थितियाँ बिल्कुल गंभीर हो गई हैं, बेहद संजीदा हैं और जटिल हैं। तो ऐसी स्थिति में मेरा ये मानना है कि भारत की सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को कंसेंसस बनाना चाहिए। छः वर्ष तक Justice रहने के बाद, यानी सेवानिवृत्ति के बाद, छः वर्ष तक किसी भी जज को किसी भी सरकारी पद पर स्थापित नहीं किया जाएगा, नहीं पद दिया जाएगा। इसका एक कानून पास होना चाहिए लोकसभा और राज्यसभा से।
भाषा, आप बताएँ, क्या है इस खबर का पंच?
अभिसार, मुझे लगता है कि ये सुप्रीम कोर्ट पर, न्यायपालिका पर उसकी जो साख है उस पर फाइनल बट्टा लगाया है मोदी सरकार ने, क्योंकि हम सब जानते हैं, चर्चा में है कि यही शख्स जो आज राज्यपाल बनाए गए हैं, यह किस तरह से बाबरी मस्जिद अयोध्या वाले मसले में थे, ये किस तरह से नोटबंदी में थे, यह किस तरह से निजता वाले मामले में जज थे और सारे मामलों में इन्होंने सरकार का पक्ष लिया था। यानी आइंदा से सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा, हम और आप सब बैठकर देखेंगे कौन क्या फैसला दे रहा है और उसके बाद कहां जा रहे हैं। ये बहुत शर्मनाक पल है भारतीय लोकतंत्र के लिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस देश की जो न्यायपालिका है वो इस देश के आम इंसान, इस देश के सबसे कमजोर इंसान की आखिरी उम्मीद होती है। मगर वो आखिरी उम्मीद इसलिए होती है जब वो निष्पक्षता से बगैर डरे फैसला करे। ये तमाम जो फैसले आए थे, चाहे Ram Mandir को लेकर हो, चाहे नोटबंदी को लेकर हो, ट्रिपल तलाक को लेकर हो, इत्तेफाकन इन तमाम फैसलों में वो चेहरे मौजूद थे जिन्हें फायदा मिल रहा था। इसलिए मेरा पंच इस मुद्दे पर यह है, लीगल फ्रेटर्निटी में एक शब्द है सुओमोटो। अदालत को स्वतः खुद सुओमोटो एक्शन लेना चाहिए अपनी लाज को बचाने के लिए। तो चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, आप जानते हैं मुझे Justice Abdul Nazeer की सबसे अटपटी बात क्या लगती है कि जब वो जज थे तब मैं नहीं भूला हूँ कि वो संघ के एक कार्यक्रम में गए थे उर्मिलेश जी, और वहाँ जाकर वो कह रहे थे कि जो हमारा जो हमारी जो न्यायपालिका है उस पर ब्रिटिश छाप बहुत ज्यादा है। जो बात सही भी है क्योंकि हमारे कई लॉज जो हैं वो बहुत पुराने हो चुके हैं, मतलब वो जो उन्नीसवीं सदी में बने थे अब उसकी कोई जगह नहीं है। मगर आप जानते हैं वो कोर्ट किसे करते हैं कि भाई हमारे जो न्यायपालिका में मनु की छाप होनी चाहिए। चलिए आप कौटिल्य की बात करें, अन्य लोगों की बात करें, मनु की छाप होनी चाहिए।
देखिए, भारत में एक बड़ा आ, आ, हिस्सा है जो इस वक्त जो बड़ा हिस्सा बन गया है वो यही कहता है और कहता है कि भारत को अतीत की तरफ जाना चाहिए, भारत को आगे भविष्य की तरफ नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि पेरिस की, I mean France की राज्य क्रांति से जो दुनिया भर में एक नए आधुनिक मूल्यों का विकास विस्तार हुआ था, जिसको हम डेमोक्रेसी के रूप में देखते हैं, बहुत आ, आ, इसके पहले भी और लड़ाइयाँ हुई थी डेमोक्रेसी के लेकर, तो जो न्याय की एक नई व्यवस्था भी सामने आई वो डेमोक्रेसी के साथ आई, आधुनिकता के साथ आई।
हम्म। हम्म।
तो जब आप कहते हैं कि ये न्याय व्यवस्था इस पर पश्चिमी छाप है, तो भाई आपकी न्याय व्यवस्था क्या थी? आपकी तो अंगूठा काट लेने की थी, आपकी तो नाक काट लेने की थी, आपको तो न पढ़ने देने की थी, आपको तो आपका तो ये था कि कुछ ही लोग पढ़ेंगे, कुछ लोग पढ़ेंगे ही नहीं, कुछ लोग केवल जूता पॉलिश करेंगे, जूता बनाएंगे, कुछ लोग केवल खेती करेंगे, कुछ लोग व्यापार करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
I mean इस तरह की आपकी पूरी न्याय व्यवस्था थी। तो मनुस्मृति की जो न्याय व्यवस्था है वह नृशंस है, वो हिंसा से भरी हुई है, वो अमानवीयता से भरी हुई है, उसके हर पेज पर मनुष्यता के खून के दाग हैं।
हम्म।
अगर आप मनुस्मृति को पढ़ लें तो आपका खून खौल जाएगा किसी भी व्यक्ति का।
हम्म।
और ऐसे ग्रंथ को अगर कोई,
नहीं, मैं मुझे नहीं लगता कि Justice Abdul Nazeer का खून खौला होगा।
मैं नहीं जानता, लेकिन महिमा मंडित जो मनुस्मृति जैसे ग्रंथ को करता है, मैं समझता हूं कि हैरतअंगेज है।
हम्म।
ठंडे दिमाग से किसी भी मनुष्य को मनुस्मृति
बिल्कुल भाषा ठीक है,
जी जी
पढ़ना चाहिए।
भाषा देखिए, हाँ हाँ
और राजस्थान, सॉरी, राजस्थान में आपको बताऊं कि हाई कोर्ट के कैंपस में न्याय की बात करने वाले लोगों ने वहां पर मनु की मूर्ति लगा रखी है और
हाई कोर्ट में लगी हुई है मूर्ति।
ठीक है, ठीक है।
आज तक वो बनी हुई है इस देश की डेमोक्रेसी में।
देखिए, इत्तेफाक जो है ना, एक Justice Abdul Nazeer हो सकता है, मगर उससे पहले ये ना भूलें कि chief justice Ranjan Gogoi retire होते हैं, तुरंत राज्यसभा भेज दिए जाते हैं BJP द्वारा। उनके खिलाफ जो यौन उत्पीड़न के आरोप हैं वो उड़नछू हो जाते हैं। फिर एक पेगासस का मामला आता है कि जिस लड़की ने उन पर आरोप लगाया था, न सिर्फ उस पर बल्कि उसके परिवार पर पेगासस के जरिए नजर रखी जा रही थी। अशोक भूषण, उन्हें एनसीएलएटी का जो अध्यक्ष बना दिया जाता है। इत्तेफाक एक होता है, दो होता है।
जी।
और आप इनका इतिहास देखिए।
इससे पहले केरल पहुँच, केरल के राज्यपाल भी बना दिए गए।
बिल्कुल, और आ, एक ये ना भूलें कि एक जज, एक सिटिंग जज वो प्रधानमंत्री को विश्वगुरु बता रहे थे।
जी। जी।
और जिनको और जिन केरल के जज को जो बनाया गया था,
तो देखिए, मुझे देखिए हाँ हाँ।
हाँ
उन्होंने उसके पहले जजमेंट के क्या दिए थे,
हाँ हाँ।
जजमेंट क्या दिए थे? तो मुझे लगता है देखिए अभिसार इस समय जो हम 2023 में जो बात कर रहे हैं उस समय भारतीय लोकतंत्र के जो सारे खंबे हैं
वो भी आप देख लीजिए।
हम्म
इनकी साख न्यूनतम पर है और सरकार चाहती भी है, मुझे लगता है बहुत डेलिबरेट है कि वो बताएँ कि कौन-कौन उनके खेमे में है। इसमें कोई शर्म की बात नहीं रहेगी। पहले था कि पर्दे के पीछे से डील होती थी, अभी बिल्कुल खुलेआम डील है। जैसे विधायकों की खरीद फरोख्त करते हैं, चार्टर्ड प्लेन में ले जाते हैं, तकरीबन वही पैटर्न न्यायपालिका को अपने कब्जे में करने का है।
हम्म
और उससे भी बड़ा सवाल ये है जिसकी चर्चा आप कर रहे हैं, न्याय कहाँ मिलेगा?
हम्म
मेरा मानना है कि जब इतने बड़े अन्याय हो रहे हैं, जब मोदी जी के प्रिय उद्योगपति पर सवाल उठ रहा है, तब आप कहाँ जाएँगे न्याय मानने के लिए? क्योंकि लोकसभा में आप सुनेंगे नहीं। और तो और हम तमाम, आपने Ranjan Gogoi जी का बात की, इस समय तमाम तरह की अफवाहों का बाजार गर्म है कि हर एक जज के बारे में किस तरह की फाइलें बनती हैं, किस तरह से गृह मंत्रालय कंट्रोल करता है।
हम्म हम्म
लेकिन मुझे शर्म इस बात पर आती है कि ये सारे लोग इतनी कमाई कर चुके हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में जज रहे हैं, बहुत सुविधाएँ मिली हैं, आप एक सड़क के एनआर नरेगा मजदूर नहीं है कि आप अपने जीवन के लिए इस तरह के समझौते कर रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। और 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 दिलचस्प बात यह है, बिल्कुल।
आप पे देश देख रहा है और कितनी शर्म की बात होनी चाहिए इस समूह के लिए जो आप सुओ मोटो बात कर रहे हैं।
हाँ। ठीक है। हाँ।
मुझे तो लग रहा है यहाँ सुओ मोटो सारे लोग कूदने पे तैयार हैं कि भाई अरे हम भी तुम्हारी राह में खड़े हैं, हम भी तुम्हारी राह में खड़े हैं।
और और भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को स्वर्गीय Arun Jaitley के उन शब्दों को याद रखना चाहिए।
वेटिंग लिस्ट बहुत लंबी है।
उन्होंने संसद में खड़े होकर, राज्यसभा में खड़े होकर कहा था कि कुछ जजेस जो हैं रिटायर होने के बाद सीधे कोई ना कोई सरकारी महकमे में प्रवेश चाहते हैं। खुद उन्होंने इतने उग्र होकर यह बात कही थी। और जैसे मैंने कहा, नितिन गडकरी तो दो साल की कूलिंग ऑफ पीरियड की बात कर रहे थे, क्या BJP अपने नेताओं के शब्दों को भूल गई? आ, मगर आप जानते हैं सबसे शॉकिंग बात क्या थी उर्मिलेश जी, मैं कुछ वीडियोस वायरल हो रहे थे, मैंने लगभग तमाम जितने भी गोदी मीडिया एंकर्स हैं सबको ये कहते सुना कि अगर इनाम भी दिया गया, ये एंकर्स कह रहे थे साहब, इनाम भी अगर दिया गया तो क्या गलत हो गया, इन्होंने कितनी वीरता के साथ, कितनी बहादुरी के साथ Ram Mandir पर फैसला सुनाया, इसमें भी बहादुरी दिख गई उनको। सत्ता के पक्ष में या BJP के पक्ष में अगर कोई फैसला जाता है उसमें भी बहादुरी दिख गई, और वो इनाम को इस तरह से जायज ठहरा रहे हैं।
अभिसार देखिए, जिस तरह की बात ये एंकर करते हैं, ये लगता है कि ये 300-400 वर्ष पहले के लोग हैं जो प्रजा की तरह रहते थे, ये नागरिक नहीं है।
हम्म। हम्म।
पत्रकार की बात तो छोड़ दीजिए, ये नागरिक भी नहीं है, नागरिक की चेतना नहीं इनके अंदर है।
बहुत दूर की बात है। हम्म।
और इसीलिए मैं कहता हूं कि भारत के मीडिया में इस वक्त जो लोग काम कर रहे हैं उनका बहुत बड़ा हिस्सा, कुछ तो बेचारे मजबूर हैं कि वो चुपचाप हैं, नौकरी कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग नागरिक ही नहीं हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप पत्रकार कैसे उनको मान लेंगे या हम कैसे मान लेंगे?
हम्म।
देखिए, इस देश में हो ये रहा है कि इन तमाम सवालों पर कोई सवाल न उठा सके तो जब डेमोक्रेसी ही नहीं रहेगी, डेमोक्रेटाइजेशन ही नहीं होगा नहीं समाज का, लोकतांत्रिक चेतना ही नहीं रहेगी, तो लोग आवाज़ क्या उठाएंगे? यही हो रहा है। आप जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को देखिए, लोग समझते हैं कि वो एक यूनिवर्सिटी पर हमला है। जी नहीं, वो एक डेमोक्रेसी पर हमला है, क्योंकि वो कैंपस, आपको लगेगा कि ये क्या अलग से बोल रहे हैं, लेकिन आपको मैं बताऊं, उसको इसीलिए निशाने पर लिया गया कि एक ऐसा कैंपस है जहां डेमोक्रेटाइजेशन एक मॉडल के रूप में दिखाई पड़ता था,
ठीक है। हम्म। ठीक है।
और मुझे लगता है कि
जहां वाइस चांसलर अपने ही एक खेमे के,
हाँ। चलिए, हम मुद्दे पे मुद्दे पे रहते हैं, मुद्दे पे रहते हैं, जेएनयू पर।
जी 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 एक चीज मैं एक चीज मैं कहना चाहूंगी कि जो मैं कह रही थी कि अब बेशर्मी नहीं है, अब मतलब अब शर्म नहीं है, पूरी तरह से बेशर्मी है।
हाँ, त्वरित त्वरित टिप्पणी। हम्म।
दरअसल ये टीवी एंकर्स पूरा पर्दा खोल देते हैं।
हम्म। हम्म।
हम और आप नहीं कह रहे हैं कि इनाम क्या मिला, ये कह रहे हैं कि इनाम क्या मिला।
हाँ।
यानी जो डील है ये नया नॉर्मल है कि आप सरकार गिराना चाहें विधायक खरीद लीजिए, आप अपने फेवर में जजमेंट लेना चाहते हैं आप सेटिंग कर लीजिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये सारी चीजें जो हम पीछे से बात कर रहे थे, आज हम इनकी बदौलत कैमरे पे बता रहे हैं कि नजीर जी को क्यों बनाया गया।
और ठीक है, ठीक है, अब मैं बता दूं, और इसी से जुड़ा हुआ है हमारा जो तीसरा मुद्दा है, मीडिया और खासकर मीडिया का रवैया। दो घटनाएं होती हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश में कानपुर देहात में बुलडोजर चलता है, दो मां बेटियां, उनकी मौत हो जाती है। एक का नाम प्रमिला दीक्षित, एक का नाम नेहा दीक्षित। मगर मीडिया सवाल आदित्यनाथ सरकार पर नहीं उठाता है, मीडिया सवाल उठाता है अधिकारियों पर। और दूसरी घटना हुई जहां साहिल गहलोत नाम का एक शख्स अपनी लिव इन पार्टनर निक्की यादव को मौत के घाट उतारकर फ्रिज में डाल देता है। याद कीजिए, आफ्ताब और श्रद्धा के मामले को मीडिया ने किस तरह से कवर किया था, उसे लव जिहाद तक बता दिया था। यानी कि अगर विक्टिम हिंदू भी है तो तुम उसके पक्ष में मुद्दा नहीं उठाओगे, तुम्हें सिर्फ और सिर्फ BJP की सेवा करनी है। क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी आप बताएं।
देखिए, इसीलिए अपने देश का जो मीडिया है वो सिर्फ गोदी मीडिया नहीं है। मैं मीडिया को गोदी मीडिया इसीलिए नहीं कहता क्योंकि इसमें कम्युनलिस्ट भी हैं, इसमें कास्टिस्ट भी हैं। तो ये जो पूरा का पूरा मीडिया का मिजाज हो गया है मेन स्ट्रीम मीडिया का, ये सिर्फ गोद में बैठा हुआ मीडिया नहीं है, ये बेहद कम्युनल है, बेहद कारपोरेट पंथी है, बेहद कास्टिस्ट है। और ये बताती है ये दोनों घटनाएं, मैं समझता हूं कि जो कानपुर की घटना है और ये जो दूसरी घटना है जहां पर गहलोत और निक्की का मामला है, ये इस मीडिया के चरित्र को बखूबी सामने लाते हैं।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि देखिए, इस मीडिया को ना राष्ट्र निर्माण से कोई लेना देना है, ना हिंदू राष्ट्र से कोई लेना देना है, ना इन्हें हिंदू अस्मिता से कोई लेना देना है। अगर आपके जहन में सवाल है कि ये लोग राष्ट्र निर्माण में लगे हुए हैं या हिंदू राष्ट्र के सृजन में लगे हुए हैं, क्योंकि अंकिता भंडारी तो हिंदू थी ना, उसके अलावा दोनों जो ब्राह्मण महिलाएँ थीं हिंदू थी, और इसके अलावा निक्की यादव ये भी हिंदू थी, मगर उनके तेवर को देखिए इन मामले में ना सत्ता से सवाल किया जाएगा, उल्टा ये ढूंढा जाएगा कि अत्याचारी अगर मुसलमान है तो उसे खास अंदाज में कवर किया जाए। इनका मकसद सिर्फ एक है, भाजपा की सेवा, न इन्हें हिंदू से मतलब है न मुसलमान से। भाषा आप बताएँ इस मुद्दे का क्या है पंच?
मेरा बहुत साफ मानना है कि मीडिया आज की तारीख में कहाँ खड़ा है ये तो पता चल गया है, लेकिन वह दरअसल भारतीय नागरिक के खिलाफ खड़ा हुआ है और पूरी बेशर्मी के साथ उसने एक युद्ध छेड़ रखा है गरीब, वंचित, उन तमाम सेक्शंस के लिए जो इस देश की निर्माण करते हैं, इस देश का कंस्ट्रक्शन करते हैं, उनके ऊपर जब बुलडोजर चलता है तब बुलडोजर बाबा की वाहवाह होती है। इसी तरह से जो कम्युनल एंगल है वह भी उसी रूप में ऑपरेट करता है। यह भारतीय नागरिकों के खिलाफ बुलडोजर चलाता हुआ, डेमोक्रेसी को ध्वस्त करता हुआ मीडिया है।
भाषा, मैंने एक बहुत बड़े न्यूज चैनल में एक पापा की परी को यह कहते हुए देखा था कि भाई ये जो हुआ है, अधिकारियों ने बुलडोजर मॉडल का गैर वाजिब तरीके से फायदा उठाया है। यानी बुलडोजर भी मानो एक बहुत महान चीज है जिसके ऊपर खुद सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि भाई अगर आपको हर जगह बुलडोजर चलाना है तो न्यायपालिका की क्या जरूरत है। कायदे से आपको न्यायपालिका के उसूलों को का दामन थामकर सत्ता सवाल करना चाहिए था, वो तो बहुत दूर की बात है। दोष मढ़ा जा रहा है अधिकारियों पर।
जी।
मुख्यमंत्री आदित्यनाथ अब स्कीम ऑफ थिंग्स से गायब हो जाते हैं।
जी, और सिर्फ यही नहीं, यहाँ पर तो हम सबने और मुझे लगता है देश के बड़ी संख्या में नागरिकों ने देखा कि वह महिला किस तरह से चीख रही थी, कैमरे पर शूट हुआ है कि कैसे उन्होंने दरवाजा बंद किया और आग लगाई मजबूरन, जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो कम से कम कैमरे पर है।
हम्म। हम्म।
हम देश की राजधानी में बैठे हैं अभी सर, यहाँ मेहरौली में बुलडोजर चलता है, औरतें चीखती रहती हैं, कहीं मीडिया नहीं पहुँचता है।
हम्म।
जम्मू कश्मीर में जी जी।
नहीं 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 नहीं, भाषा भाषा मैं आपको बतलाना चाहूंगा, मीडिया पहुंचा था, पापा की परियां भी पहुंची थी और हाँ,
पक्ष में।
नहीं, मैं कह रही हूं कि ये बता, इन औरतों की चीखें पहुंचाने के लिए नहीं।
और नहीं नहीं सुनिए सुनिए एक सुनिए, वो लोग पहुंचे थे और सबसे दिलचस्प बात यह थी कि वो लोग बुलडोजर पर खड़े होकर रिपोर्टिंग कर रही थी।
Yes.
नंबर एक। नंबर दो, आ, अपने निजी स्वार्थों के चलते भी कई पत्रकारों ने वहाँ रिपोर्टिंग की है। यह हालत हो गई है।
नहीं नहीं, मैं कह रही हूँ कि ये आप देखिए जो बुलडोजर है, मैं कह रही हूँ कि देश की राजधानी दिल्ली हो, कानपुर देहात हो, जम्मू हो, जम्मू में वो हिंदू व्यक्ति कपड़े फाड़ कर चिल्ला रहा है कि मेरे ऊपर किया है, ये पंडितों पर हमला है।
हम्म। हम्म।
ये जो बुलडोजर है दरअसल ये बता रहा है कि जो पूरा का पूरा प्रशासन चल रहा है देश में वह गरीब और आम भारतीय नागरिक के खिलाफ है और मीडिया लगातार बैटिंग करा, जो आप कह रहे हैं कि तमाम लोग बुलडोजर पे खड़े होकर बुलडोजर बाबा हो रहे हैं, बुलडोजर मामा हो रहे हैं, यानी ये साफ-साफ दिखा रहे हैं कि ये बुलडोजर के पक्ष में है, ये बुलडोजर के साथ-साथ मूव करना चाहते हैं।
हम्म। हाँ।
और एक बात और खतरनाक, बुलडोजर जब मुसलमान पर चलता है तब तो इनको बहुत दिक्कत नहीं होती, लेकिन जब बुलडोजर हिंदुओं पे भी चल रहा है तब ये अधिकारी पकड़ ला रहे हैं। लेकिन जम्मू में
खासकर गरीबों पर।
हम्म।
जम्मू जम्मू में वो भी नहीं कर रहे। मैं कह रही हूँ
बिल्कुल।
देखिए,
जम्मू में तो मीडिया के लोग पहुंचे थे, लेकिन वहां पे वो बताने की कोशिश कर रहे थे कि ये व्यक्ति इंसेन है। अरे उसका पूरा घर चला गया, उसके बच्चों की पढ़ाई चली गई।
हम्म।
मैं कह रही हूँ कि ये जो सत्ता का क्रूर चेहरा है, इस पर बात करने की हिम्मत इसलिए नहीं है क्योंकि दरअसल इस समय इंडियन मीडिया बुलडोजर बन गया है, हमारे आपके खिलाफ और देश के कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ काम कर रहा है।
हम्म। हम्म। और आप जानते हैं सब, आप जानते हैं इन लोगों से सिर्फ यही एक सवाल पूछ लेना चाहिए कि भाई प्रमिला और नेहा तो दोनों ब्राह्मण महिलाएं थीं। अंकिता भंडारी जिसे मौत के घाट उतारने का आरोप एक पुलकित आर्या के ऊपर है, जो भी भाजपा का नेता का बेटा है, वो भी तो हिंदू है। इसके अलावा ऐसी ढेरों मिसालें हैं। इससे स्पष्ट हो जाता है कि मुद्दा हिंदू मुसलमान का नहीं है।
नहीं, लेकिन लेकिन वो गरीब ब्राह्मण थी, वो जो झोपड़ी में रहते थे, तो उनसे नहीं मतलब है।
हाँ हाँ
मतलब यह है कि वो भाजपा को पक्ष में भाजपा के पक्ष में जाने वाला ब्राह्मणवाद होना चाहिए।
हाँ।
एक ऐसा ब्राह्मणवाद होना चाहिए जो निरंकुशता के पक्ष में हो।
और जो इनके प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाए आरडब्ल्यूएस के जरिए, व्हाट्सएप प्रोपेगेंडा के जरिए।
जी हाँ जी हाँ। तो मेरा तो तो मेरे तो मेरा कहना है कि ये माइंडलेस मीडिया तो दिखाई देता है, लेकिन ये एक साजिश करने वाला मीडिया भी है। ये माइंडलेस है क्योंकि ये सोचता नहीं, लेकिन ये इससे जो कहा जाता है कि भाई तुमको यही सोचना है, ये वही सोचता है।
हम्म
तो मेरे जो बिल्कुल ये बात भाषा ने बात सही कही कि ये दरअसल आज जो हमारा देश का मीडिया है, ये निरंकुशता को नज़रअंदाज नहीं करता है, ये निरंकुशता का एक तरह से मृदंग बज गया है, बजा रहा है, उसका एक तरह से पक्ष पोषण कर रहा है, उसका एक तरह से भोंपू बना हुआ है।
हम्म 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 ठीक है।
और माफ कीजिएगा, ये मीडिया तो रेडियो रवांडा से भी आगे बढ़ गया है, क्योंकि रेडियो रवांडा सिर्फ एक कम्युनिटी के खिलाफ अभियान चला रहा था जो एक विरोधी उसको मानता था।
हम्म हम्म हम्म
ये समूचे राष्ट्र और लोकतंत्र के खिलाफ ये बुलडोजर चला रहा है मीडिया, उसके खिलाफ ये अभियान चला रहा है।
हम्म बिल्कुल, मगर मैं सही बात है, बिल्कुल।
इस मायने में ये बहुत खतरनाक है, बेहद खतरनाक है।
मैं मैं एक सवाल यहां पर जो इस देश की आम जनता के सामने रखना चाहता हूं यकीन मानिए कई ऐसे लोग हैं जब बुलडोजर चलता है तो तालियाँ बजाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि जिस पर बुलडोजर चल रहा है आ, वो उनसे धर्म से जुड़ा हुआ नहीं है। हुँ? इसके अलावा उन्हें यह भी लगता है कि इससे प्रशस्ति होती है BJP की। मगर जब आप खुद विक्टिम होते हैं तब आपके पास क्या जवाब रहता है बताइए? जब आप खुद पीड़ित होते हैं तब उसका क्या जवाब होता है? इसलिए जब हम बुलडोजर के प्रति अपनी विश्वास, अपनी एक तरह से सहानुभूति जतलाते हैं तो यह ना भूलें यही बुलडोजर हमारे घर पर भी कभी ना कभी चल सकता है। और इसी के संदर्भ में, इसी सिलसिले में जो दूसरी घटना सामने उभर कर आती है कि वो एक व्यक्ति साहिल गहलोत जो है वो निक्की यादव को मौत के घाट उतार के उसे फ्रिज में बंद कर देता और उसी दिन उसकी शादी होती है।
उसी दिन शादी करता है।
आपको याद होगा कि आफ्ताब श्रद्धा वाले मामला लगभग ऐसे ही था और उसको और इसमें हम्म
24 घंटे, मतलब 24 घंटे लगातार लाइव कवरेज।
हाँ।
वहाँ पे हम और आप भूले नहीं हैं कि कैमरा पर्सन खुद बन के खोजी पत्रकार बन के वो वहाँ पहुँच गए थे और देख रहे थे कि उसकी हड्डियाँ कहाँ पर हैं, उन जंगलों में पहुँचे थे।
हम्म हाँ हाँ बिल्कुल।
यस
मेरा मानना है कि ये जो क्रूरता उस समय उनको दिखाई दे रही थी, ये क्रूरता उनको इस समय इसलिए नहीं दिखाई दे रही अभिसार, क्योंकि यहाँ उनको खेलने के लिए कुछ नहीं है।
कि हिंदू मुसलमान।
और जो मैं कह रही हूँ साहिल नहीं, और आप देखिए कि अंकिता भंडारी की हम बात कर रहे हैं, अंकिता भंडारी पे जो फैक्ट फाइंडिंग टीम आई दिल्ली में, प्रेस क्लब में उसने कॉन्फ्रेंस की, एक पत्रकार वहाँ पहुँचा था लाइव कवरेज देने के लिए कि आपने क्या क्या हासिल किया और आज की तारीख में वो लड़का किस तरह से मौज मस्ती उड़ा रहा है।
साहिल गहलोत है ना, साहिल खान नहीं है, साहिल खान नहीं है। बिल्कुल।
मेरा मानना साफ है कि दरअसल ये लोग जो मीडिया में बैठे हुए हैं ये महिला विरोधी तो हैं ही, क्योंकि इसी में ये डिबेट करते हैं कि लिव इन रिलेशनशिप यानी क्या, क्यों गई थी वो लड़की, जैसे पिछली बार इन्होंने किया था।
हम्म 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 हम्म
लेकिन इस बार इनके पास इतना मटेरियल था, मैं कहना चाहती हूं उनके शब्द में सो कॉल्ड मटेरियल, आपके पास फ्रिज था, आपके पास बाल थे, पिछली बार आप हड्डियाँ खोजने गए थे, फ्रिज चले जाते देखने के लिए, उस महिला से बात करने चले जाते, कहीं नहीं हुआ क्योंकि टूल किट नहीं मिला था ना अभिसार।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
इसमें जो ऊपर से मिलता है इनको फीडबैक कि आपको इस पे खेलना है, और शर्मनाक यह है कि खेलते खेलते ये लोग यहाँ पहुँच गए कि बुलडोजर पे सवार हो जाते हैं और हम औरतों के खिलाफ प्ले करने लग जाते हैं।
ठीक है। हम्म चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भाषा और उर्मिलेश। यकीनन आज जो तीनों मुद्दे हमने आपके सामने रखे हैं वो न सिर्फ इस देश की मीडिया, इस देश की सत्ताधारी पॉलिटिकल पार्टी, न्यायपालिका से सवाल है, बल्कि सबसे बड़ा प्रश्न तो देश के आम इंसान पर है कि आप आँख मूंदे इस तमाशे को कब तक देखते रहेंगे, लोकतंत्र को बर्बाद होता देखते रहेंगे और अपने अधिकारों को इस तरह से जो है रौंदते देखते रहेंगे। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।